हेलो फ्रेंड्स राधे राधे ये मैंने ड्रेस बनाई थी एपनी लड्डू को पाल Premium के zeigen ये जीरर और एक नंबरों की ड्रेस है और ये दो और तीन नंबर की ड्रेस है आज मैं इनकी केड बनाऊंगी जो दोनों पर सैम चले को जाएगी कोई भी उसी कैप को बना सकता है अराम से और ये कैप मैं आप दो और तीन नंबर के लिए बनाऊंगे आप उसको छोटी बड़ी भी कर सकते हैं छोटी चाहिए तो छोटी करिए बड़ी साइज की करनिया तो बड़ी करिए वह भी मैं बताऊंगे आपको किस तरह बड़ी कर सकते हो तो चलिए शुरू करते हैं यह वाइट वाला लिया है मैंनी आप इसको हम ऐसे और इसकी चैन ऐसे करने हैं यह खींचना नहीं है अभी आप इसमें हम ऐसे यह यहाँ पर सिंगल क्रोश्य बनाएंगे दो तीन चार पांच यह मैंने पांच सिंगल क्रोश्य लिए हैं यह पांच सिंगल क्रोश्य हो गए हमारे अब इसको ऐसे हम खींच देंगे और अब जो हमारी फस्ट वाला थी इसको हम ऐसे जोइंट करेंगे इसमें यह ऐसे जोइंट कर लिए हमने फिर हम इसमें एक चैन लेंगे और यहाँ पर हम फिर हर चैन में यह दो बार सिंगल क्रोश्य बनाएंगे तो यह हमारे फाइव थे तो टैन हो जाएंगे हर चैन में दो बार सिंगल क्रोश्य हैं अब इसमें हैं से यह आप बड़ी जो साइज की बनाएंगे वह भी ऐसे बना सकते हैं जैसे हमने यह फाइव से स्टार्ट किया है तो आप फाइव की जगह है अगर आपका चार पांस नंबर का है तो उसको आप 6 से स्टार्ट करिए और आप अगर 0 नमबर की बनानी है तो वो आप 4 से स्टार्ट करिए और उससे बड़ी बनानी है तो आप एक एक्स्ट्रा मतलब लेह से ही लेते रहिए आप अगर आप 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 यह जोइंट कर लिया हमने फिर एक चैनल लेंगे और फिर अब की बार यह इसमें फरस्ट वाले में हम एक सिंगल क्रोशर बनाएंगे और यह सेगिंड वाले में हम दो बार सिंगल क्रोशर लेहें लेंगे यह ऐसे फिर हम एक सिंगल क्रोशर लेहें और नेक्स्ट वाले में हम फिर दो बार सिंगल क्रोश्य लेंगे फिर एक बार सिंगल क्रोश्य लेंगे फिर नेक्स्ट वाले में हम दो बार सिंगल क्रोश्य लेंगे तो हमारे ये अब की बार इस रो में 15 हो जाएंगे 5 ते फिर डबल लेके 10 हो गए फिर अब 15 हो जाएंगे एक में एक बार सिंगल क्रोश है एक में दो बार सिंगल क्रोश है यह हमारा लास्ट वाला है ऐसे ही यह हो गया अब इसको यहां पर हम जोइंट करेंगे स्लिप स्टिच से अब इसके बाद हम यह तीन रो बनाई है इसके बाद हम फिर सेम ऐसे ही जो हमारे 15 हुए है उनी 15 को हम एक चैन लेके ऐसे हर चैन में हम सिंगल क्रोश है करेंगे एक बार हर चैन में एक बार सिंगल क्रोश है और ऐसे ही हम इसकी रो बनाएंगे इतना यह सभी में एक सेम रहना है बसी स्टार्टिंग आप मैंने फाइव से की है दो तीन नमबर के जीरो और एक का बनाना है तो आप फॉर और फाइव का बनाना है कि इसक्स लीजे और उससे भी बड़ा बनानाया तो आप उसमें एक्सरा से विंच से स्टार्ट कीजी इसे करिये उप הי्ष ऐसे फिर डबल एक बार double और एक बार शिंगल ऐसे करके तीन रों complete करनी है। और फिर उसके बाद हर चैन में single crochet ऐसे क्रोश अईसे करना है और उसकी हम फिर आपको साइज बड़ा है तो उसकी ज्यादा रों बनाईये लाइन में और छोटा है तो आप उतनी कम कर लीजिए मैं फोर लाइन बनाऊंगी अभी आप पहना के भी देख सकते हैं जब आपका जिस साइज का हो अब ना हमको बढ़ाना है ना हमको घटाना है यह सेम ऐसे ही फोर रो कम्लीट करनी है हमको कर दो लाएना है आपका जग के वीदोन, के यह जडनोती है सकते हैं करने तर 대해 वी एंच अपका ये शाल कराओका ना हमको इसभी आपकाना है आपका थैह ख़ंगो झाल झाल यहांपर हमने 5 लिये थे फिर 10 हो गए फिर 15 हो गए उसमें और फिर 15 हमने नीचे तक किया है आपको बड़ा साइज चाहिए आपर देख लीजे बड़ी बड़ानी है तो इसमें आप लाइन बढ़ा सकते हैं यहां पर बढ़ाईए फंदे और यहां पर फिर यह लाइन बढ़ाईए अपनी ठीक है अब इसके बाद हम यह फोर के बाद हम एक चैन लेंगे ऐसे और फिर हर चैन में हम दो बार सिंगल क्रोश्या करेंगे हर चैन में दो बार सिंगल क्रोश्या ऐसे ही हम पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे यह वाली यह मेरी रो कंप्लीट हो गई है यह मैंने दो दो बार हर चैन में दो दो बार सिंगल क्रोशिया किया है और अब इसके बाद हम यह रेड वाला हम जोइंट करेंगे यह ऐसे जोइंट कर लिया है यह यहां पर हम अगर आपको थोड़ा बड़ी वाली आपकी कैप है बड़े साइज की तो आप यहां पर एक राउंड रेड का ऐसे हर चैन में सिंगल क्रोशिया एक बार ले सकते हैं यहां पर हमने डबल कियेते हैं यहां से भी आप रेड स्टार्ट कर सकते हैं नहीं तो यहां पर आप खाली रेड कलर की सिंगल क्रोश ही पूरा राउंड कर लिजेंगे क्योंकि मैं छोटे में बना रही हूं तो मैं नहीं करूँगी और उसके आगे फिर यह वाला डिजाइन बना लिजिए यहां पर हमने जोइंट कर लिया है इसको एक बार और ऐसे करेंगे और यह वाला हम स्किप करेंगे एक यहां पे अब हम डबल क्रोशा लेंगे एक स्किप करेंगे नेस्ट वाले में हम ऐसे डबल क्रोशा लेंगे और फिर उसी में से डबल क्रोशा लेंगे तो ऐसे हम इसमें यह फाइव डबल क्रोशा करेंगे एक में थ्री फॉर फाइव यह हो गए और हम फिर यह 1 Quindi चीप करेंगे उसाह नेक्ट वाले में हम इसको ऐसे सिंगल क्रोशे से जोइंट करेंगे ठीक फिर हम ऐसे करेंगे एक स्किप करेंगे नेक्स्ट वाले में हम यह फाइव बार डबल क्रोश्या करेंगे तो थ्री फाइव ठीक है अब यहां पर हम एक स्किप करेंगे नेक्स्ट वाले में हम इसको जोइंट करेंगे ठीक है यह इस तरह बन जाएंगी हमारी फिर एक स्किप करेंगे नेक्स्ट वाले में हम फिर डबल क्रोश्या लेंगे यह हम एक स्किप करेंगे नेक्स्ट वाले में हम डबल क्रोश्या लेंगे और ऐसे ही फाइव बार डबल क्रोश्या करना है यहां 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 तो, थ्री, फोर, फाइल, टीक, एक स्किप करके, ये नेस्ट वाले हैं हम उसमें, सिंगल क्रोशे से जोइंट करेंगे, इसे पूरी करेंगे हम ये रो, अब ये हमारी कम्प्लीट हो गई है, अब यहां पर हम इसको ऐसे, सिंगल क्रोशे से जोइंट करेंगे, ठीक है, ये देखें, कितनी संदर कैप है, और यहां से हम अब इसको कट कर देंगे, ये ऐसे करके, इसको हम ऐसे, और इसके धागे वागरा कट कर देने है, अंदर की साइड निकाल के, ये हैट कम्प्लीट हो गई है, अभी इसमें एक चीज़ और करेंगे, ऐसे हमको एक चैन बना लेंगे, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, शिक्स, सेविन, एट, नाइन, ये चैन आप नाथ के देख लीजे, ताकि इसमें फिर नोट लग सके, उतनी बड़ी चैन ले लीजे, आप, मैं इतनी चैन बनाऊँगी, अब इसको हम ऐसे, कट करके, इसमें, ऐसे नोट इसके, टाइट करेंगे, दोनों साइड की, ठीक है, और ये वाले धागे हम, कट कर देंगे, और अब यहां पे, इसको ऐसे, गमा आप एसे नोट बाइंगे, ठीक है, यह ऐसे, बन जाएगी, देखिए कितनी सिंपल है बनानी, और आप किसी भी साइज की बना सकते हैं, इनको यहां पे बढ़ा कर, स्टार्ट कर दीजिए, और यह दोनों ड्रेस के चल जाएगी, किसी भी ड्रेस के साथ बना सकते हैं, और किसी भी साइज की बना सकते हैं, ठीक है, यह मैंने दो और तीन नमबर के लिए बनाई है, ठीक है, यह मेरी कंपलीट हो गई है, तो फ्रेंट्स आपको कैसी लगी, कमेंट्स करके बताईएगा, लाइक कीजे, कमेंट्स कीजे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे मैं फिर मिलती हूँ अपनी नेक्स वीडियो के साथ ओके फ्रेंड्स, रादे रादे